यह जो अपने स्कूटी के लिए बना रहे हैं अभी क्या है इसमें मैंने सेल को सेलों को इसके बठा लिए बेसिकली यह सेल इस तरह के थे कुछ वन्-टो-वन करके इनकंदर स्रीज मैंने अंदर बठा दी अंदर पुरी आप देख पा रहे होंगे कि यह 13 लाइन की स्रीज है पुरी एक दो तीन चार पाउच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा ठीक है तेरा लाइन की स्रीज है इसमें एक सैट पोजिटिव ह है हुआ है कि एक सैट पोजीटिव है एक सैट इस के ए एक फिचेट पोजीटिव तो मैं एक स्ट करते हैं और इसके बाद नहीं को पर लगाने वाले बीमेस लगा के बैट्री को इक दम रेडी करके चेक कराते हैं आपको ठीक है तो चलिए पर तेर लाश्ट स्टार्ट को पर लाश्ट स्टार्ट झाल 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 यहां तक पहुच गया है यह लाइन पुरी शोट कर लिया है ऐसे सीधी अब बेसिकली यह तेरा सेल है तेरा सेल को हम वह ऐसे आपस में सीरीज में डिवाइड करना है यहां पर तालिस वॉल्ट बन जाए तो उसके लिए हम क्या करेंगे इस तरब से positive से negative जोड़ेंगे, ठीक इस तरब से positive से negative जोड़ेंगे, ऐसे जोड़ते वे हम यह तीरा series को आपस में sort करेंगे, तो one to one करके पहले यहां से जोड़ते हैं, एक को जोड़ते हैं, फिर एक को छोड़ते हैं, फिर एक को छोड़ते हैं, फिर एक को छोड़ते हैं, फिर बाई वन उदर से करेंगे, एक को छोड़के एक के साथ जोड़ देंगे, तो स्टार्ट करते हैं ठीक है, तो पहले हम इस साइड को जोड़ना शुरू करते हैं, पहले इसको शुरू करते हैं जोड़ना, अब इसको नेगटिव की साथ जुड़ेंगे, यहां पर, यहां से इस लैन को कट करते हैं, यह क्या हो गए? यह लैन इसको सशोट हो गए, यहां है नहीं के पोजिटिव से नेगटिव सोट होगे, अब ठीक तरह से इस तरह हम पलचेंगे इसको यहां पर, अभी इस वाले से इस वाले में जोड़ना है हमको तो पहले इसके पॉजिटिव में जूड़ेंगे एक वायर पहले इसके पॉजिटिव में जूड़ेंगे एक वायर जुड़ेंगे पॉजिटिव में अब इसको इधर के इसके नेगिटिव में जूड़ेंगे शोल्डर बहुत मजबूत होना चाहिए अगर आप शोल्डिंग से कर रहे हैं बागी तो ये मशीन से होना चाहिए तो ज्यादा सेफ रहता है अब अ बस्क्रेंट से कट कर देंगे इसी तरह से अमें यह फूरा जोड़ना .. ऐसे ही पल्टेगे इस तरफ और इस वाले पॉंट से इस वाले पॉाइंट ब 추가 फोर करेंगे यहां से और शोड़ करना है झाल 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 हमें मीटर के थुरू आपको चेक करके दिखाऊंगा कि जो हमने भी तक तार जोड़ी हो ठीक काम कर रही है नहीं जैसे कि हम यहां पर चेक कर पाएंगे हम यहां पर इधर वाले में और एक तार हमने यह यह और यह और यह चार सीरीज जोड़ चुकिए हम यहां लगाएंगे तो बारा वोल्ट यहां पर आने चाहिए 3,3,3,3,3,3,2, तो अब हम यहां पर लगाएंगे और यहां पर लगाएंगे तो यह बारा वोल्ट आने चाहिए तो एक सेल 3 पॉइट कुछ का है तो एक सेल यहां पर दिखा रहा है आपको 3.5 तो टोटल अगर 6 लोगो 3.5 को मिलाएंगे तो यहाँ पे आपके 14 वोल्ट दिखाई दे रहें इसी तरह से हमें पूरी के पूरी सीरीज को सोट करना है तो हम 1 by 1 में पूरी सीरीज को सोट करते जाते हैं अभी हमने यह दोनों लाइने सोट कर लिए आप देख पार में, यहां से यहां पर साइज सोट कर लिए एदर की, अभी हमने सोट कर लिए-पूरी आपके तो अब मैं तव्या को वोल्टेज में चेक कराने वाला हूं जैसे कि मैं यहां पर यहां पे सका negative एंट तो यहां पर नेगेटी वाला लगा देता हूं और one by one करके भीम बोल्टेज है कर सकते हैं पहला प्रहांए जैक करेंगे तो यहां पर 3 वोल्ट आ रहे है ऐसी बढ़ते चलेएंगे जैसे यहां पर चेक करेंगे, साथ हो गए, यहां पर चेक करेंगे, तो 10 हो गए, और यहां पर चेक करेंगे, तो 14 हो गए, ऐसी कर गए, अगर मैं यहां पर लगाता हूं, तो 40.3 voltage पूरे completely इसमें दिखा रहा है, 47.2, तो अभी हमारी बैटरी के जितने भी connection ते सारे हो गए है, अब इसमें रहे गया है, BMS अटेच करना, तो मैं अभी BMS की तार लगाने बता देता हूं, आपको किस तरह से BMS की तार लगने वाली है इसमें, और BMS की तार को अटेच करन हमारे BMS की lead, और मैं इस lead को इसमें attach करने बाला हूं, BMS की lead को, तो one by one करके इसके connection आपको बता रहा हूं, positive से लेकिन negative point तक इसके connection होएंगे, ठीक है, इसके अंदर आप देख पाएंगे, पुरी की पुरी 13 तारे होती है, तो 13 अलग लग शेलो पे इसकी तारे लगेगी, तो ठीक है, अब इसको मैं connection करता हूं, यह black वाला तार माइनस भी पर लगा दिया, अब second जो wire है हम इसका, जैसे second wire यह वाला है, तो second wire को माइनस में ही लगाने वाले है, तो अब यह माइनस के, इस side में, यह second वाला wire लग जाएगा, यह माइनस इसका second point माइनस का है, पसीच तरह हम यह माइनस पर, यह सारे तारों को सिर्फ माइनस पर लगाते जाना है, तो यह हमने इदर माइनस में, अटेच कर दिये, दूसरे तरह माइनस में, अब जो दूसरा वाला wire है, इसका तीसरा, यह तीसरा जो wire है, यह हमें इस तरह माइनस में अटेच करना है, इस तरफ जो माइनस का है पॉइंट बना रहा है यह वाला जो पॉइंट माइनस का इसमें लगाने है तो सिर्फ माइनस में ही इसको लगाते चले जाना है लाश्ट तक तो आखिरे में जो हमार बचेगा वह हमार बचेगा पिलस का बचेगा ठीक है तो फट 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 हम इसको लगा लेते हैं अब देखिए इस तरह से सारे राके लग गए हैं यहां से लेकर यहां तक और यहां से लेकर यहां तक तो अभी क्या गरना हमें इसको हिसाब से फोल्ड कर लेना है तक यह आपस में अटेश्ट ना हो जाएं उस हिसाब से ठीक है तो मैं इसे कर लेता हूं फटाक से हुआ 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 है दूद कर दो कर ददो कि ये इस चरए से करथा या यह ओगंच focus ओभाई या बिद्धा यह को उगए हमारे और यह में घ्र-इनली तो हम ब्रों सी एंध कि यहां पर लगाने वालेरे बिलाई आप्ट्री में connection देने के लिए एक heavy wire की जब होगी, तो मैं छे mm का wire उसकरने वाला हूँ, और इसको मैं minus side में short करने वाला हूँ, minus से, BMS के minus में लगाँगा इसको, तो minus से attach करते, और इसको solding करना चालू करते हैं, तो यह माइनस के तार हमने यहां पर जोड़ लिए और इसको उपर की तरफ कनेक्शन देना है बीएमेस में तो वहां से में इस तार को यहां पर लिए हूँ बीएस में कनेक्शन देने के लिए तो अब यह हम ने भी में से illegले कर लिया तो टोसे यहां पर और चार्जिंग पौइंट यह हमारा स्यारजिंग पौइंट है तो यह दोनों दोने से अहले स़िप्प में میں एक हैं इस में सिटिक चौर्जिंग होती है और से डिस्चार्ज दिए और यह इसके अंदर जो बीमेस लगावा है लेलोन बैटरी लीथियम बैटरी तेरह सीरीज का 48 बोल्त का बीमेस है और डिस्चार्ज इंग करेंट 25 अमपर तक लिए लोड ले सकता है बिद बैलेंसिंग टिक है और चार्जिंग जो करण्ट यह ले सकता है इसमें दिखा रखा है यह आप 10 अमपेर तक चार्जिंग ले सकता है तो अब जैसे कि मैं वल्टिमेटर से चेक कर अपाँगो यहां बें और यह हमारा नेगिटिव पॉइंट है और यह हमारा इसके अंदर आप इसकी जो हिस्से में है दिखा रहा है टोटल की टोटल और 48 पॉइंट कमारा बीमेस है और यह हमारा चार्जिंग पॉइंट है जहां से हम इसको चार्ज करेंगे इसके अगर अंदर मैं लगाता हूं करण्ट तो यहां पर भी 48 पॉइंट एक करण्ट वो और इसमें भी सिम वोल्ट ने जा दिया है कि बैट्री बनके बन तयार हो चुकी है पूरी तरह से अब हम लोग में क्या गर्म है यह शीट शीट के अंदर बैट्री तो इस तरह से डालेंगे अब यह शीट देंगे और यह सको परसे चिपक जाएगा अब हमारी बैट्री एकदम कंप्लेट हो जाएगी लेकिन अभी हमें इसमें तो थोड़ा सा वरक करना है एक बाद टेस्टिंग लेए बैक अप भी देखना है कितना आ रहा है और उसके बाद बैक आप के बाद में लास्ट में हम लोग इसको फाइनल टेच अप देंगे पैकिंग अगर बैक अप थोड़ा कम आएगा तो हम इसमें सेलों को अटेच कर देंगे अभी तक यह साथ सेल की सिरीज है हम इसको बढ़ा गए 10 सेल तक कर सकते हैं इसमें अवरग 25 तक का जो है बीमस भी लग तो अभी इसको फाइनल टेच ने देंगे इसको पैक करके बागी बैटरी कम्प्लीट हो चुकिया है